नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। ग्रुप सी लेवल के अंतर्गत jail warden, jail matron only बारहवीं पास में एक नई भर्ती निकल करके आ गई है दोस्तों। साथ ही साथ ग्रुप सी लेवल के अंतर्गत दसवीं पास वालों के लिए अलग वैकेंसी है। बारहवीं पास में जैसे कि मैंने पहले ही बता दिया, जीरोक्स ऑपरेटर हो गया, जेल वार्डन हो गया, मैट्रन हो गया, एक सुनहरा मौका है। साथ ही साथ डिग्री पास वालों के लिए भी वैकेंसी, एक सुनहरा मौका है दोस्तों ग्रुप सी के अंतर्गत सरकारी नौकरी लेने का, वो भी जेल वार्डन मैट्रन की पोस्ट पे, सिर्फ बारहवीं पास। बारहवीं में आपका कितना भी परसेंट रहे नो प्रॉब्लम दोस्तों, आप बारहवीं पास हो अप्लाई कर सकते हो, चाहे आप आर्ट्स से किए हो, कॉमर्स से किए हो या फिर साइंस से किए हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों किसी भी प्रकार का। आप पास हो, इस फॉर्म में आप अप्लाई कर सकते हो। सारा कुछ इसी वैकेंसी के बारे में ए टू जेड बताने वाला हूं दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस से लेकर के सब कुछ, ठीक है। बस आप लोगों से मेरा एक ही मांग है, एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमेशा की तरह सबसे पहले मैं ये बता दूं दोस्तों, इसमें टोटल पोस्ट कितना है। तो इसमें टोटल पोस्ट आठ सौ तिरसठ यानी कि 863 पोस्ट नई वैकेंसी जारी हो गई है दोस्तों। अब इसको हर एक कैटेगरी में अगर डिवाइड करते हैं तब भी मैं बता देता हूं। जनरल से 428 पद है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस से 93 पोस्ट है, ठीक है। ओबीसी से 173 पोस्ट है, ठीक है। एससी से 104 यानी कि 104 भी बोल सकते हैं इसको, तो 104 यानी कि 104 पोस्ट है, ठीक है। एसटी में 65 पोस्ट है, ठीक है। टोटल हो जाता है दोस्तों आठ सौ तिरसठ पद पे एक सुनहरा मौका है, ठीक है। इस वैकेंसी का अप्लाई डेट की बात करें तो इसमें अप्लाई डेट दोस्तों 21 नवंबर से 20 दिसंबर के बीच में स्टार्ट होने वाली है। 21 नवंबर से 20 दिसंबर, ठीक है। फीस की बात करें, बहुत सारे कैंडिडेट चाहे वो मेल हो फीमेल हो हमेशा यही चर्चा करते हैं, सर हम अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, फीस बहुत ज्यादा होता है, 800, 900, 1000, 2000, 2400, 2500 ऐसे फीस रहता है, हम फॉर्म फिल नहीं कर पाते हैं। तो उन सभी के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ ये बता दूं दोस्तों, इतना का तो आप लोग मोमोस वगैरह खा देते होंगे, ठीक है। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का सौ रुपए फीस है ओनली, ठीक है। एससी, एसटी और पीएच और ऑल कैटेगरी के फीमेल, चाहे आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कोई सा भी कैटेगरी फीमेल कैंडिडेट हो, आपका फीस इसमें जीरो जीरो लगेगा, ठीक है। तो ये बात आप जान लीजिए। बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट भी बोलते हैं कि सर इतना फीस हम पे नहीं कर पाएंगे, तो देखिए इसमें फीमेल कैंडिडेट का फीस ही नहीं है, ठीक है। तो ये एक सुनहरा मौका है दोस्तों, ओनली मेल कैंडिडेट से जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस से सौ रुपए फीस है, ठीक है। तो जरूर फॉर्म फिल कीजिएगा इसमें। इसी में जेल वार्डन, जेल मैट्रन की वैकेंसी के बारे में बात कर रहा हूं। सबसे बेस्ट वैकेंसी 12th pass के लेवल में अभी तक का यही वैकेंसी है। अब देखिए वार्डन के अंतर्गत हॉस्टल वार्डन भी आता है, तो हॉस्टल वार्डन की वैकेंसी ईएमआरएस में आया था, डिग्री पास रखा हुआ था, लेकिन इसी में उसी लेवल की वैकेंसी सेम, उससे ज्यादा सैलरी रहेगा, लेकिन क्वालिफिकेशन क्या है, 12th pass, ठीक है।
एज क्राइटेरिया, तो हर एक पोस्ट का अलग अलग एज क्राइटेरिया, लेकिन मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में मैं बता दूं 18 से 30 साल रखी गई है दोस्तों। एससी एसटी 5 साल की छूट है, ओबीसी है तो 3 साल की एज में छूट है, ये तो मिलेगा ही मिलेगा, तो जो छूट है वो तो मिलेगा ही दोस्तों, ठीक है। अब इसके बाद ये जो वैकेंसी है ना दोस्तों, ऑल इंडिया के मेल फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई शक नहीं है इसमें, ठीक है। योग्यता, योग्यता टेंथ पास वाले पोस्ट है, जैसे कि मैंने पहले स्टार्टिंग में वीडियो पे बता दिया था कि टेंथ पास वाले के लिए पोस्ट है, 12th पास वाले के लिए पोस्ट है और डिग्री पास वाले के लिए पोस्ट है। अब मैं आप लोगों को दोस्तों कौन कौन सा पोस्ट में क्वालिफिकेशन क्या है ये बता दे रहा हूं, ताकि आप लोग फॉर्म फिल आसानी से कर सके, ठीक है। तो ये जान लीजिएगा, क्योंकि देखिए पोस्ट का नाम पता रहेगा, क्वालिफिकेशन रहेगा, आपका क्वालिफिकेशन मैच करता है उस पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ आपको एक चीज बता दूं, आप दो पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो या तीन पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन हर एक पोस्ट के लिए आपको अलग अलग आवेदन देना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये बात आप लोग जान लीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट बोलते हैं कि सर हम दो या चार पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि वार्डन के पोस्ट हो गया, सुपरिटेंडेंट के पोस्ट हो गया, लैब अटेंडेंट के पोस्ट हो गया, तो इस प्रकार से पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं, लेकिन क्या करें। तो उन सभी को बता दूं, आप हर एक पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, आपका अगर क्वालिफिकेशन मैच करता है तो, लेकिन आपको सिर्फ एक वो करना है दोस्तों, हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग फॉर्म फिल करना है, ठीक है। अब चलिए कौन कौन सा पोस्ट है ये मैं बता दूं, ठीक है। तो सबसे पहले में आ जाता है वार्डन। वार्डन, ये वार्डन जो है ना दोस्तों, ये ओनली मेल कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। अब male candidate only 12th pass रखी गई है, ठीक है। Matron, matron 12th pass female candidate के लिए, ओनली फीमेल कैंडिडेट, स्वाभाविक सी बात है मैट्रन तो फीमेल ही बनता है ना, तो फीमेल कैंडिडेट के लिए मैट्रन है, ठीक है। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट, इसमें ग्रेजुएशन पास रखी गई है दोस्तों, ये भी वैकेंसी जेल के अंतर्गत ही रहेगा, ठीक है। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट हाई लेवल की पोस्ट है, तो ये समझ लीजिए इसमें सैलरी कितना होगा। मैनेजर की पोस्ट है दोस्तों, डिग्री पास है। लैब अटेंडेंट का है, टेंथ पास है। फोरमैन, फोरमैन की वैकेंसी है, ये टेंथ प्लस आईटीआई किए हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये डिग्री पास वालों के लिए है। Computer lab assistant 12th pass हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपके पास आपको एक टाइपिंग या स्किल टेस्ट होगा दोस्तों, ठीक है। नर्स की भी वैकेंसी है, तकरीबन 90 पोस्ट है, अच्छा सुनहरा मौका है इसमें भी। और ये जीरोक्स ऑपरेटर सबसे मुझे पसंदीदा पोस्ट यही है। अब जीरोक्स ऑपरेटर का काम क्या रहता है, अरे फोटो कॉपी तो काम करना रहता है, अरे भाई, तो एक मशीन आपको दे देगा, उसमें बोलेगा इसका प्रिंट निकाल दो, इसका फोटो कर दो, ये कर दो, तो आपको सिर्फ वही करना है। तो एक सुनहरा सबसे बेस्ट पोस्ट मुझे यही लगा, ठीक है। लैब असिस्टेंट का है, ये भी 12th पास है। Sub station attendant tenth plus ITI vacancy है। ये बस बस वाले डिपार्टमेंट पे आएगा, बस या वो टर्मिनल जो रहता है ना, बस जो ट्रांसपोर्ट, उधर का वैकेंसी है ये। और ये लैब असिस्टेंट जो 12th पास है ना दोस्तों, इसमें साइंस साइंस ग्रुप वाले अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये लैब अटेंडेंट, ये लैब असिस्टेंट है, लैब अटेंडेंट 12th पास वालों के लिए है। इस प्रकार से और भी पोस्ट है, लेकिन मैं जो मेजर मेजर पोस्ट है जिसका हर एक कैंडिडेट इंतजार करता है, उन्हीं पोस्ट में जिसमें एक्सपीरियंस वगैरह नहीं मंगा है, उन्हीं पोस्ट को मैं अभी बोर्ड में लिखा हूं दोस्तों। और एक चीज बता दूं, इसमें सबसे बेस्ट मुझे दो ही तीन पोस्ट लगा है, वो है वार्डन पोस्ट हो गया, मैट्रन पोस्ट हो गया और, और एक जीरोक्स ऑपरेटर, ठीक है। ये तीन पोस्ट में अगर आपका क्वालिफिकेशन, स्वाभाविक सी बात है सब तो सब 12th पास ही होंगे जो जो मुझे देख रहे हैं, तो सबको मैं बताना चाहता हूं इस 12th पास वैकेंसी में आप जरूर फॉर्म फिल करें दोस्तों। इसका ऑनलाइन अप्लाई एक बार फिर से बता दे रहा हूं दोस्तों, 21 नवंबर से 20 दिसंबर के बीच में होने वाली है। फीस भी बहुत कम है, ठीक है। अब चलिए इसमें सिलेक्शन प्रोसेस आप लोगों को बता देता हूं। तो सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होने वाली है, सबसे पहले तो इसमें रिटन एग्जाम होगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद रिटन एग्जाम आप क्वालिफाई कर पाते हैं तो फिर आपका फिजिकल टेस्ट, फिजिकल किसमें होगा, फिजिकल या स्किल, तो फिजिकल पोस्ट के हिसाब से जिस पोस्ट में रिक्वायर्ड है, ठीक है, उसी में होगा। अब जैसे कि ये फिजिकल टेस्ट आपका वार्डन पोस्ट में हो जाएगा, मैट्रन में हो जाएगा, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट में हो जाएगा, ठीक है। लेकिन स्किल टेस्ट किसमें होगा, स्किल टेस्ट आप लोगों को बता दिया, यह कंप्यूटर लैब असिस्टेंट है, इस प्रकार से जो पोस्ट है उसमें आप लोगों का स्किल टेस्ट होने वाले हैं, यानी कि टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल। तो मेडिकल का घबराने का नहीं है, अपना नजदीकी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से जाना है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एक सर्टिफिकेट बनवाना है मेडिकल का, वो बना के दे देते हैं एक से दो दिन के अंतर्गत, और उसको लेके सबमिट करना रहता है। यही आप लोगों का मेडिकल चेकअप है, सिंपल सा, ठीक है। अब फोर्स वगैरह में रहते हैं यही, तो फोर्स अब उसका अलग से मेडिकल बोर्ड होता है, तो उसमें थोड़ा मेडिकल हार्ड होता है दोस्तों, ठीक है। लेकिन ये फोर्स की वैकेंसी नहीं है, तो ये बात आप जान लीजिए। अब ठीक है, अब ये फिजिकल टेस्ट में होता क्या है, तो फिजिकल टेस्ट की जानकारी मैं चलिए आप लोगों को नोटिफिकेशन में ए टू जेड बता देता हूं दोस्तों, ठीक है। लेकिन अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों सबसे ऊपर में जो वैकेंसी का डिटेल्स मैं अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ, तीन वैकेंसी का बताने वाला हूँ फिजिकल के बारे में। एक तो असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट का हो गया, दूसरा मैट्रन का हो गया और तीसरा अपना जेल वार्डन का। तो सबसे पहले असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट का बात करता हूँ, देख लीजिए वैकेंसी है, ठीक है। अब इसके बाद ये वैकेंसी में ना दोस्तों आपका टोटल जो पोस्ट है ना वो आपका 19 पोस्ट है, ठीक है, टोटल पोस्ट में। और इसमें दोस्तों आपका फिजिकल स्टैंडर्ड यानी कि जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए मैं बता रहा हूं, तो इसमें आपका हाइट होना चाहिए, जो गोरखा है, या क्या बोलते हैं डोगरा है, उनका आप लोगों का पांच फीट साढ़े चार इंच ये हाइट, ठीक है। लेकिन अदर, अदर कैंडिडेट के लिए, जैसे कि जनरल, ओबीसी, डब्ल्यूएस, इसमें अदर कैंडिडेट आता है ना, उनका पांच फीट छह इंच हाइट होना चाहिए, चेस्ट बत्तीस इंच होना चाहिए दोस्तों। और फिजिकल स्टैंडर्ड फीमेल के लिए, तो इसमें फीमेल भी अप्लाई कर सकते हैं, तो फीमेल का हाइट इसमें पांच इंच, अ, पांच फीट होना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों इसमें, इसमें जो फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल में क्या होता है दोस्तों, आप लोगों का फिजिकल यानी कि रनिंग होगा, तो सोलह सौ मीटर का आपका रनिंग होगा, छह मिनट में आपको साढ़े छह मिनट का टाइम दिया जाएगा दोस्तों, उसमें आप लोगों को पूरा करना होगा। इसके बाद इसमें हाई जंप भी है, हाई जंप तीन फीट छह इंच में आपको तीन टाइम दिया जाएगा, तीन टाइम में आपको उसको कूदना है, ठीक है। उसके बाद आपका लॉन्ग जंप भी है, तो इसमें तेरह फीट आपको लॉन्ग जंप करना है, तो ये आसानी से निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। अब इसके बाद फीमेल कैंडिडेट के लिए, तो फीमेल कैंडिडेट के लिए एक अच्छी चीज है, इसमें आप लोगों का रनिंग को आठ सौ मीटर को साढ़े चार मिनट में निकालना है दोस्तों, ठीक है, आठ सौ मीटर को, ठीक है। इसके बाद आप लोगों को दोस्तों हाई जंप को तीन फीट कूदना है, ठीक है, इसके भी तीन चांस मिलेगा। लॉन्ग जंप को नौ फीट कूदना है, इसके लिए भी तीन चांस मिलेगा, जो आसानी से आप लोग कूद जा, कूद जाओगे दोस्तों, ये ट्राई तीन ट्राई में आसानी से निकाल लोगे, ठीक है। अब इस प्रकार से आपका पीईटी पीएसटी होने वाला है, ठीक है। अब इसके बाद जो मैट्रन ओनली फीमेल कैंडिडेट के लिए है उनका मैं बता दूं, लेकिन उससे पहले असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट का सैलरी आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों। ये पैंतीस हजार चार सौ रुपया से एक लाख बारह हजार रुपया के बीच में लेवल सिक्स के हिसाब से मिलेगा, जिसमें आपका जो बेसिक सैलरी नौ हजार तीन सौ से चौंतीस हजार आठ सौ के आसपास रहेगा, प्लस ग्रेड पे बयालीस सौ रुपया। मतलब एक अच्छा खासा सैलरी अगर आपको चाहिए ना दोस्तों, तो ये पोस्ट आपके लिए है। और एज अट्ठारह से सत्ताईस साल, लेकिन, लेकिन जो छूट मिलता है दोस्तों आप लोगों को वो मिलेगा, जो general S sorry S C S T और ओबीसी को मिलता है वो मिलेगा, ठीक है। इसके बाद आ जाता है दोस्तों मैट्रन फीमेल कैंडिडेट। तो मैट्रन में टोटल जो पोस्ट है ना बैसठ पोस्ट है, और ये ओनली फीमेल कैंडिडेट के लिए, और ओनली दोस्तों 12th pass वैकेंसी है, देख सकते हो 12th pass. और इसमें आपका हाइट जो है ना दोस्तों वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए, तो इतना तो रहेगा आप लोगों का, टेंशन नहीं है। अब फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो स्वाभाविक सी बात है, आपका कान नाक आंख सब कुछ बराबर सही से होना चाहिए, कोई वो एक्स्ट्रा ना रहे, ठीक है। जैसे कि किसी का चश्मा वश्मा ना लगा रहे, ठीक है, और क्या बोलते हैं दोनों आई सही रहे, और कान जो हियरिंग प्रॉब्लम होता है वो ना रहे, मतलब नॉर्मल रहे, ठीक है। अब इसके बाद आपका हो जाता है दोस्तों फिजिकल, फिजिकल स्टैंडर्ड। तो फिजिकल में क्या है, आठ सौ मीटर आपको रनिंग को चार मिनट में क्वालिफाई करना रहेगा एक बार में। उसके बाद आपको नौ फीट लॉन्ग जंप तीन मिनट में आपको कूदना है, उसके बाद ही आप लोग इसमें पीईटी क्वालिफाई कर पाए, कर जाएँगे दोस्तों, ठीक है। अब इसके बाद आप लोगों को आ जाता है इसमें सैलरी कितना मिलेगा, तो इक्कीस हजार सात सौ से तिरसठ हजार, सॉरी, उनहत्तर हजार एक सौ रुपए के बीच में लेवल तीन के हिसाब से आपका सैलरी मिलेगा, पे स्केल आप देख सकते हो दोस्तों। इसके बाद सबसे मोस्ट वेटेड वैकेंसी वार्डन का, वार्डन में दोस्तों आप देख सकते हो टोटल दो सौ इकहत्तर पोस्ट है, ठीक है, दो सौ इकहत्तर पोस्ट है और दो सौ इकहत्तर पोस्ट में हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए, 12th pass वैकेंसी है, ठीक है। और चेस्ट एक सौ इक्यासी से पचासी जो नॉर्मल आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, फाइव सेंटीमीटर आपको फूलना चाहिए, तो ये तो फुला लेगा कोई भी। और विजन यानी कि आई आप लोगों का सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए, ठीक है, तो ये तो रहेगा दोस्तों, ठीक है। अब आ जाते हैं इसका फिजिकल टेस्ट, तो सोलह सौ मीटर को छह मिनट में आपको दौड़ना है, निकाल लोगे आसानी से। उसके बाद इसमें एक चीज है, तेरह फीट को आपको तीन चांस में लॉन्ग जंप कूदना है, कूद लोगे दोस्तों। थ्री, तीन फीट नौ इंच को आप लोगों को तीन चांस में आ, हाई जंप यानी कि ऊँची कूद कूदना है, ये भी आसानी से कूद लोगे दोस्तों, ठीक है। अब एक चीज मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों, इसके बाद आ जाता है आपका जो फिजिकल टेस्ट पीईटी, तो ये सोलह सौ मीटर, तो इसमें एज वाइज है दोस्तों, अगर आपका एज, अगर आपका एज इकतीस साल के बीच में है, ठीक है, तो छह मिनट में आपको निकालना है। इकतीस से चालीस साल के बीच में है तो सात मिनट में आपको निकालना है, और चालीस साल से ऊपर है तो आठ मिनट में आपको ये दौड़ को निकालना है, ठीक है, तो ये तो निकाल लोगे दोस्तों, ठीक है। इसके बाद एज वाइज आपको लॉन्ग जंप में भी तीन चांस मिलेगा। इकतीस साल के एज हो तो मतलब अट्ठारह से इकतीस साल के बीच में है तो तेरह फीट कूदना है, इकतीस से चालीस में बारह फीट और चालीस से ऊपर है तो ग्यारह फीट कूदना है, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों हाई जंप आ जाता है, तो सेम इसमें भी तीन चांस मिलेगा। इकतीस साल है तो तीन फीट नौ इंच, इकतीस साल से चालीस साल के बीच में है तो तीन फीट छह इंच और चालीस से ऊपर है तो तीन फीट तीन इंच होना चाहिए। तो ये आसानी से आप लोग कूद लोगे। अब इसके बाद इसमें सैलरी, तो सैलरी आप लोगों को मैं बता दूँ दोस्तों, सैलरी आपका होगा इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार एक सौ, जो मैट्रन में था सेम इसमें भी वही सैलरी है ग्रुप सी लेवल के अंतर्गत। और अट्ठारह से सत्ताईस साल एज रखी गई है, लेकिन एस सी एस टी को क्या है पांच साल की छूट मिलेगा और ओबीसी को, ठीक है, ओबीसी को तीन साल की एज में छूट मिलने वाली है, वो मिलेगा ही दोस्तों। तो इस प्रकार से इस वैकेंसी में तीनों में मैं फिजिकल वहां पे बोर्ड में नहीं बताया, लेकिन इसमें बता दिया। एक सुनहरा मौका है आप सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट के पास ज्वाइन होने का, जरूर से इस पोस्ट में फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। अब चलिए व्हाइट बोर्ड की तरफ चलते हैं दोस्तों।
इस प्रकार से दोस्तों इस वैकेंसी का पूरा क्वालिफिकेशन मैं आप लोगों को बता दिया, सिलेक्शन प्रोसेस बता दिया। अगर आपका क्वालिफिकेशन इसमें मैच करता है, अरे यार 12th तो पास सभी हो, चाहे मेल हो फीमेल कैंडिडेट हो, ऑल इंडिया कैंडिडेट हो, अप्लाई जरूर कीजिएगा दोस्तों। अब आप लोग इसमें जॉब लोकेशन पूछोगे तो जॉब लोकेशन स्वाभाविक सी बात है दिल्ली के अंतर्गत है दोस्तों, दिल्ली में है आप लोगों का जॉब। जो दिल्ली के अंतर्गत रह के गवर्नमेंट जॉब लेना चाहता है उसके पास एक सुनहरा मौका है,
दिल्ली जैसे जगह में नौकरी करने का, ठीक है। तो इस वैकेंसी में जरूर फॉर्म फिल कीजिएगा, ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। एक सुनहरा मौका है, ये मौका को हाथ से जाने ना दो दोस्तों। बारहवीं पास में इतना सुनहरा सुनहरा पोस्ट आया है दोस्तों, इतना अच्छा पोस्ट है, वार्डन, मैट्रन, सुपरिटेंडेंट, सुनहरा मौका है। ऐसा मौका आप लोगों को कहाँ मिलेगा दोस्तों? देखिए वार्डन की वैकेंसी आती है, अदर स्टेट से भी आती है, सेंट्रल से भी आती है, लेकिन उसका क्वालिफिकेशन ज्यादातर का क्या रहता है, डिग्री वालों के लिए रहता है, यानी कि स्नातक पास, ठीक है। लेकिन अभी क्या हुआ है पता है, इसी वार्डन को क्या होता है पता है दोस्तों, एक चीज मैं बता दूं, इसी वार्डन का जो राज्य में जो पीएससी होता है ना, जैसे कि MP PSC, CG PSC, Rajasthan PSC, Bihar PSC, ये सब पीएससी लेता है इसी वार्डन का अदर स्टेट में। लेकिन दिल्ली में क्या किया है, इसी का क्वालिफिकेशन 12th pass कर दिया है और इसको DSSSB के तहत एग्जाम ले रहा है। तो ये एक सुनहरा मौका है आप सभी के पास ऐसे पोस्ट में आप लोगों को ज्वाइनिंग करने का, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना है दोस्तों। अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए हो या सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली आपको नई नई भर्ती का अपडेट इस चैनल पे मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, टेलीग्राम चैनल से आप जरूर जुड़ लीजिएगा दोस्तों। डेली आपको नई नई भर्तियों का नोटिफिकेशन दिन में दो बार वहां पे मिलेगी, ठीक है। तो जुड़ जाइए टेलीग्राम चैनल में, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। फिर आज के लिए बस इतना है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी के अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।